हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? होप आप लोग अच्छे होंगे। और यहाँ पे जो है सबसे पहले आज किचन का शुरू करते हैं। मतलब मैं यहाँ पे लंच में क्या बना रही थी वो मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं मिर्ची तल रही हूँ और मिर्ची को मैंने आ, अच्छे से काट लिया है बीच से फाड़ के, और इसको जो है ऐसे ढका के इसको मुझे फ्राई करना है अच्छे से। और कच्ची कच्ची जो मिर्च होती है ना वो मुझे अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि वो पता ही नहीं चलता हम मिर्च खा रहे हैं कि क्या खा रहे हैं। मतलब तीन चार पाँच छः ऐसे खा जाते हैं। तो इसलिए मैं इसको इसको ज़्यादा भूनूंगी, इतना भी ज़्यादा नहीं पर भूनूंगी अच्छे से। जैसे ही आप मिर्च को हाथ में लेते हैं ना क्रिस्पी क्रिस्पी सा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। तो मुझे वैसा वाला मिर्च अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं मूली भाजी काट रही हूँ और मैंने इसमें मूली भी काटी है। तो मैं आज मूली भाजी की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो मूली भाजी मैंने पहले काट ली थी, बट मैंने जल्दी जल्दी में अच्छे से नहीं काटा था, तो मैं यहाँ दोबारा से इसको अच्छे पतले पतले मतलब बारीक बारीक कट कर रही हूँ। और मूली भी मैंने इसमें कट कर लिया है और मैंने मूंग की दाल भी गला दी है। तो ये रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ एक बार, लेकिन मैं आप लोगों बस आज लंच बना रही थी तो मैंने सोचा कि शेयर कर देती हूँ। तो बस यहाँ पे मैंने रोटी बना के रख ली है। रोटी गर्म थी इसलिए ढका नहीं था, अब ढका दिया रोटी को। किट्टू के लिए दूध भी उबाल दिया है, पानी भी, बोतल भी उबल चुका है और अब बस लंच की तैयारी हो रही है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने बारीक बारीक से मूली भाजी जो है कट कर दी है और इनको मूली भाजी बहुत पसंद है, मुझे पसंद नहीं है ज़्यादा, बट हाँ अच्छी बनती है तो खा लेती हूँ, <laughs> अगर अच्छी नहीं बनती तो नहीं खाती हूँ, ऐसा है। तो यहाँ पे मूली भी आपको दिखेंगे, अभी अभी नहीं दिखेंगे क्योंकि वो काट रही हूँ ना तो मूली जो है काट कर है वो नीचे चले गए हैं। तो मिर्ची एक तरफ भून रही है। और मुझे मैंने जैसे बताया ना, सब लोगों का तरीका अलग होता है खाने का, किसी को कुछ पसंद होता है, किसी को कुछ पसंद होता है। तो इस पे कुछ लोग कमेंट करते हैं कि आपको ऐसा नहीं ऐसा करना चाहिए था। तो मैं ये बोल रही हूँ कि भाई खाने का तरीका सबका अलग-अलग होता है। लेकिन हाँ, जैसे कुछ लोग बोलते हैं कि दी ऐसा इस तरीके से बनाओ, तो मैं उसको बिल्कुल फॉलो करूँगी, उसको उस तरीके से मैं बनाऊँगी ज़रूर। लेकिन कुछ लोग ऐसे बोलते हैं ना, ऐसे नहीं करते ऐसे करते हैं, वो मतलब आ, लगता है वो भाई अलग-अलग तरीके से जब हम बनाएंगे तभी तो अच्छा लगेगा। अब आपके यहाँ और किसी तरीके से बनता होगा, हमारे यहाँ और तरीके से, अलग तरीके से, जो जैसा खाता है उसको वैसा पसंद होता है, ठीक है। तो बस, तो यहाँ पे कट हो चुकी है भाजी हमारी। और ये देखो <laughs> मेरे थ्रेडिंग ना बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, थ्रेडिंग भी बनाना है मुझे, अपर लिप्स भी बनानी है, बट टाइम नहीं मिल रहा है बिल्कुल भी। तो थ्रेडिंग आपको बड़ी बड़ी दिख रही होगी, वैसे मेरी बारीक बारीक सी है ना, इतनी ज़्यादा मोटी भी थ्रेडिंग नहीं है इसलिए दिखती नहीं है, बट बड़ी हो गई है। बनाना है बस, किसी भी दिन टाइम निकाल के बनाना है मुझे। और बहुत सारे लोग पूछते हैं कि दी आप थ्रेडिंग कैसे बनाते हो, तो ऑलरेडी वीडियो शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन अगर आप चाहते हो दोबारा से मैं शेयर करूँ तो मैं शेयर करूँगी। आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा। अगर आप चाहते हो तो कमेंट करके बोलिएगा कि दी आपके ये जो है थ्रेडिंग कैसे बनाते हो, आप देखना चाहते हैं आप, तो मैं ज़रूर बनाऊँगी, ठीक है। तो बस कमेंट कर दिया करें इस। और आप लोग Instagram पे फॉलो करो, Instagram आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, Sushma Rakesh Batham सर्च करोगे तो मिल जाऊंगी भाई, राकेश बाथम सुषमा <laughs> ठीक है। तो सर्च करो भाई, जल्दी से फॉलो करो और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करो अगर चैनल पर नए हो। वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट भी करो। तो यहाँ पे मिर्ची हमारी अच्छे से भुन चुकी है, मुझे क्रिस्पी क्रिस्पी अच्छी लगती है, जैसा कि बताया ना, कच्ची कच्ची अच्छी नहीं लगती। तो बस ऐसी क्रिस्पी के तरीके से मैंने इसको भूना है। कभी ट्राई करिएगा आप भी इस तरीके से, ठीक है। आप भी अगर आ, समोसे लाते हो, ब्रेड पकौड़े कुछ भी लाते हो, उसके साथ जो मिर्च होती है मुझे वो अच्छी लगती है, लेकिन पता नहीं चलता क्या खा रहे हैं, है ना। तो बस इसलिए तो ये देखो मैंने कितने अच्छे से भून दिया है और बहुत ही अच्छा लगता है, इतना टेस्टी लगता है ना, ऐसा लगता है कि इसको ऐसे ही खा जाओ <laughs> बड़ा अच्छा लगता है। और यहाँ पे देखो मैंने लहसुन काट करके रख लिया है, तो लहसुन से ही बघारने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे किट्टू के पापा को पसंद ही नहीं है ना जीरा ना टमाटर, इसमें कुछ भी नहीं पसंद है, तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ मैं लहसुन से बघार रही हूँ। तो फिर भी इतनी प्यारी बनी थी, इतनी टेस्टी बनी थी कि क्या बताऊँ मैं। कलर देख के आपको पता चल जाता है, जैसा कि आपने बताया यहाँ पे अच्छा रेड हो गया था। कुछ लोग क्या ठीक से पकाते नहीं हैं, बस ऐसे ही हल्का हल्का सा ब्राउन होता है, आधा कच्चा दिखता है और बस पक जाती है। लेकिन नहीं, यहाँ पे मैंने अच्छे से इसको रेड करके भूना है। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने मूंग की दाल भी इसमें ऐड कर दी है, मूली भाजी है, मूली है। तो बस इनको अब हम अच्छे से मैं ऐड कर लेती हूँ सब कुछ, क्योंकि एक हाथ से बन नहीं रहा है, ट्राइपॉड टूट गया है ना। तो मैं पहले पूरे जो हमारे मूली भाजी है उनको मैं कढ़ाई में रख लेती हूँ। उसके बाद आप लोग देखिएगा कि कैसे ये पकाऊंगी मैं, कितना अच्छा लगने वाला है, टेस्टी कलर दिखने वाला है। तो बस देखते जाइए आप लोग। रोटी वगैरह तो पहले ही बना लिया है। ये मूली दिख रही है वाइट वाइट, अगर बोलोगे तो मूली है, मैंने नमक डाला है इसमें। तो नमक डाल के अभी हम जो है इसको ढक के रख देंगे। तो ये देखो हमारी मूली भाजी पकने लगी है। अभी इसमें मसाला कुछ भी नहीं डाला है, सिर्फ नमक से हमने इसको पकाया है। तो ये हल्की हल्की पक गई है और अब इसमें हम मसाला ऐड कर देंगे, ताकि आ, मसाला ऐड करने के बाद भी हम इसको अच्छे से पकाना है, नहीं तो मसाला कच्चा कच्चा लगेगा। तो यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर डाल रही हूँ, दो चम्मच धनिया पाउडर पाउडर और मिर्च डालेंगे। तो मिर्च हल्दी डालेंगे पहले। हल्दी में मैंने आधा चम्मच से भी कम हल्दी लिया है, छोटा चम्मच है ये, बहुत छोटा चम्मच है। और यहाँ पे मिर्च डालूंगी, मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हो, मैं ज़्यादा तीखा बनाया है तो इसमें दो चम्मच मिर्च डाला है मैंने। और यहाँ पे मैंने चिकन मसाला डाला है, इस पे चिकन मसाला ऐड कर दिया है। तो अब हम मसाला ऐड करने के बाद इसको हम पकने देंगे। और अभी इस, इसका कलर देखो आप कितना अच्छा लग रहा है, अभी से इतना प्यारा लग रहा है, तो पकने के बाद कितना इतना। तो अब यहाँ पे जो है मसाला भी हमारा अच्छे से भुन चुका है और हमारी जो सब्जी है वो भी पक चुकी है, भाजी हमारी मूली पक गए हैं बहुत ही अच्छे तरीके से और कितना प्यारा कलर लग रहा है आप खुद ही देख सकते हो ना। और टेस्टी, बहुत ज़्यादा टेस्टी था, सच में बहुत ही प्यारा टेस्टी था। आप लोग बना के ज़रूर ट्राई करो और मुझे बताइएगा कि आपने कैसे बनाया है और मैं उसको कम्युनिटी में शेयर करूँगी। हाँ, हंड्रेड परसेंट देखना चाहती हूँ कि कौन-कौन मेरी रेसिपी फॉलो करता है, बस इसलिए कह रही हूँ। तो अगर जो भी बनाता है तो मुझे आप लोग Instagram पे लिंक शेयर कर सकते हो, या फिर आप कम्युनिटी में भी जाके मुझे कमेंट में आप बोल सकते हो कि आपने वीडियो बनाई है, तो मैं ज़रूर उसको शेयर करूँगी। और यहाँ पे किट्टू भी सो चुकी है क्योंकि किट्टू को ना नींद आ रही थी बहुत तेज़, तो नहा चुकी थी किट्टू और सो गई है वो। उसको स्वेटर पहना के रख रहे हैं अभी क्योंकि सर्दी जुकाम हो रहा है उसको। तो यहाँ पे देखो हमारा लंच तैयार लंच तैयार है, जिसमें मूली भाजी और इसमें है ऐड मूंग की दाल और मूली है ना। और बाकी आपको जो भी ऐड करना है आप लोग कर सकते हो। मैंने तो सिर्फ लहसुन से और आ, अपना पाउडर जो होता है सारा मसाला पाउडर वो डाला है।
हेलो, तो गाइज आज की रेसिपी आप लोगों ने देख ली होगी, कैसी लगी आप लोगों को ज़रूर बताइएगा कमेंट में। और कोई भी क्वेश्चन हो तो वो भी आप लोग कर सकते हो। और भाई जल्दी से Instagram पे फॉलो कर लो, क्योंकि Instagram पे ही मैं आप लोगों से बातें कर पाऊँगी, क्योंकि बहुत सारे लोग आप में से बोलते हैं कि दी हम आपसे बात कैसे बात कैसे करें। तो भाई Instagram आईडी किस लिए होती है, आपको मैंने Instagram आईडी जो है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वही नाम सर्च करो। लिंक शेयर करना जो है अभी आ, मैं कोशिश कर रही हूँ लिंक शेयर करने लगूंगी तो आप लोगों को ईजी हो जाएगा। लेकिन अभी जो है आप लोग नाम से ही सर्च करोगे ना Instagram पे तो मैं मिल जाऊंगी, क्योंकि मैंने ट्राई किया है। आप लोग में से कहते हैं कि भाई हमने नाम सर्च किया था मिलती नहीं, नाम अगर सही डालोगे तो बिल्कुल मिल जाऊंगी। तो जो स्पेलिंग है सही सही वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहाँ से देख के आप लोग जल्दी से मुझे फॉलो करो और जो भी बातचीत करनी है वहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बात तो रही हमें फॉलो करने की। दूसरी बात कि आप में से कुछ लोग जो है बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट कर रहे हैं, जिनको मैं धन्यवाद बोलना चाहती हूँ दिल से, कि क्योंकि आप लोगों के कमेंट पढ़ के जो है ना बहुत अच्छा लगता है। मतलब जो भी टेंशन होती है ना, या जो भी हम दिमाग में कुछ भी ऊटपटांग बातें चलती है, तो वो कमेंट देख के सब चली जाती है, उड़ जाती है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो भाई thank you so much. और जो बैड कमेंट करते हैं उनके लिए भी thank you, क्योंकि भाई आप लोग बैड कमेंट करोगे तो उससे ऐसा होता है ना कि हमें ये लगता है कि भाई अरे हम कुछ गलत कर रहे हैं तो फिर हम उस चीज़ को सुधारते हैं, तो उनको भी थैंक यू, ठीक है। आ, कुछ भी हो कमेंट तो करते हो आप कम से कम। <laughs> तो थैंक यू। और बस क्या कर सकते हैं, जहाँ दुनिया में अच्छे लोग हैं वहाँ कुछ लोग बुरे भी होते हैं, तो फ़र्क नहीं पड़ता है। और बस और क्या बातें करूँ मैं। अभी जो है देखो कहाँ बैठी हुई मैं, ऐसे ज़मीन पे बैठी हुई, इतनी ठंड में ऐसे ज़मीन पे बैठी हूँ, वो भी बिना कुछ बिछाए हूँ, क्योंकि अच्छा लग रहा है और ठंडा ठंडा सा महसूस हो रहा है। अभी दोपहर का टाइम है ना, तो थोड़ा सा दोपहर में गर्मी सी लगने लगती है। सुबह शाम तो ठंड है, बट दोपहर में थोड़ी सी गर्मी लगती है, तो इसलिए मैं यहाँ पे बैठ गई हूँ। और अभी काम सब हो चुका है, बस अब लंच की तैयारी फिर से करनी है, क्योंकि ये जो लंच शेयर किया है वो मैंने एक दिन पहले का किया है और आज दूसरा दिन। <laughs> अभी देखते हैं क्या बनाते हैं, और वैसे भी सिंपल सा ही कुछ बनाऊंगी। मैं कुछ अच्छा रेसिपी ट्राई करना करना चाहती हूँ, जो कि उसके लिए थोड़ा सा सामान मुझे मंगाना है, तो मैं सामान मंगा लेती हूँ। उसके बाद मैं आप लोगों को एक अच्छी रेसिपी जो है लेकर आऊँगी आप लोगों के लिए, तो देखिएगा ज़रूर। तो और और क्या बोलूँ मैं। <laughs> मैं बातें करती हूँ ना तो फिर मैं दूसरी बातें करने लग जाती हूँ, इसलिए मैं सोचती हूँ कि भाई जो मेन टॉपिक है उस पर बातें करते हैं ना, तो इस वजह से। और अच्छा लगता है, दिल की जो भी बातें होती है ना अपनी, मैं आप लोगों से शेयर कर देती हूँ सारी बातें, कुछ भी नहीं छोड़। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।